नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। Get Success 247 के एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आप सभी के लिए फिर से लेकर आ चुका हूँ Rajasthan current affairs का एक और वीडियो। आज है 27 जून, तो 27 जून की मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs यहाँ पे देखने वाले हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर जरूर करना। लास्ट वीडियो में जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था पहले उसका जवाब आपको यहाँ पे दे देता हूँ कि ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के मुताबिक मुकेश अंबानी दुनिया के कौन से सबसे अमीर व्यक्ति बन गए, तो वो उनके बन गए हैं दोस्तों 9वें। और साथ ही साथ फोर्ब्स की जो लिस्ट जारी की गई है उसके अंदर भी इनको 9वां स्थान प्राप्त हुआ है वर्ल्ड के अंदर। अब आज के लिए आपका क्वेश्चन जिसका जवाब आपको देना है कमेंट बॉक्स में कि राजस्थान की पहली सीमेंट फैक्ट्री कहाँ स्थापित हुई थी। यहाँ पे आपको दे रखे हैं जिलों के नाम। अब उस जिले के अंदर किस जगह ये स्थापित हुई थी फैक्ट्री, उसका नाम भी आपको कमेंट बॉक्स में साथ में लिखना होगा। तो फटाफट से इसका जवाब दे दीजिए कमेंट बॉक्स में। स्टार्ट करते हैं आज के current affairs के क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन कि राजस्थान में स्वामी केशवानंद राजस्थान कृषि विश्वविद्यालय बीकानेर की ओर से आयोजित होने वाली कृषि शिक्षा पर आधारित वेबिनार का उद्घाटन किसने किया? तो दोस्तों ये उद्घाटन किया कलराज मिश्र ने। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो कलराज मिश्र बेसिकली कौन है? राजस्थान के राज्यपाल है और कुलाधिपति है। कुलाधिपति क्या होता है? बेसिकली जितने भी आपकी यूनिवर्सिटी होती है राजस्थान के अंदर, उन सभी का एक एक कुलाधिपति होता है। तो वो कौन होते हैं? राजस्थान के जो राज्यपाल है वो होते हैं। और वर्तमान में कौन है? कलराज मिश्र। तो ये जो वेबिनार है ये 26 जून को आयोजित किया गया था। 26 जून को कृषि शिक्षा पर 2 दिवसीय आयोजित वेबिनार को राजभवन से वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से इनको संबोधित किया था। किसने? कलराज मिश्र ने। ठीक है। उसके अलावा स्वामी केशवानंद राजस्थान कृषि विश्वविद्यालय बीकानेर की ओर से आयोजित कोविड-19 के बदलते परिदृश्य के तहत विषय पर कृषि विशेषज्ञों द्वारा व्याख्यान दिए गए इसके अंदर, इस वेबिनार के अंदर। और साथ ही साथ कृषि मार्गदर्शिका 2020-21 को किसानों के लिए जारी किया गया। राज्यपाल विश्वविद्यालय की जो समन्वित कृषि प्रणाली है, इकाई है, उसका भी यहाँ पे उद्घाटन किया गया। तो बात करें अगर बीकानेर की, देखिए यहाँ पे हमने बीकानेर की बात कर ली है, तो बीकानेर के संबंधित जो भी अभी करंट में क्वेश्चंस बने वो मैं आपके लिए यहाँ पे रिवाइज कर देता हूँ। एक तो देखिए यहाँ पे 27वां अंतर्राष्ट्रीय ऊँट महोत्सव आयोजित किया गया था 2020 के अंदर। और हाल ही में केंद्र सरकार ने यहाँ पे विज्ञान केंद्र खोलने की घोषणा की है। और अभी हाल ही में यहाँ पे 533वां स्थापना दिवस मनाया गया था बीकानेर का। उसके अलावा जो भारतीय सेना का शीतकालीन युद्ध अभ्यास है खड़ग शक्ति, वो भी यहाँ पे हुआ था महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में। तो ये सभी पॉइंट आपको याद रखने हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्या हाल ही में जयपुर में नवनिर्मित विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी भवन का लोकार्पण किसने किया है? तो ये किया है दोस्तों सचिन पायलट ने। सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। सचिन पायलट जो बेसिकली राजस्थान के उप मुख्यमंत्री यानी कि डिप्टी सीएम है। वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से इन्होंने इसका लोकार्पण किया है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग की जो सचिव है वर्तमान में वो कौन है? श्रीमती मुग्धा सिन्हा। ये भी नाम याद रख लेना, श्रीमती मुग्धा सिन्हा।
ठीक है। और राजस्थान में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग की स्थापना कब हुई थी, ये भी याद रखना, 1983 के अंदर इसकी स्थापना हुई थी। समाज में वैज्ञानिक स्वभाव विकसित करने के लिए इसकी स्थापना की गई थी। यहाँ पे बात किसकी है ये दोस्तों, जयपुर की। तो जयपुर के संबंधित current affairs से जो क्वेश्चंस बने हाल ही के कुछ दिनों में, वो मैं आपके लिए यहाँ पे रिवाइज करता हूँ। तो देखिए, एक क्वेश्चन हमने पढ़ा था कि दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ बनेगा, जयपुर में। जयपुर के कौन से गाँव में बनेगा ये भी मैंने आपको बताया था, चोप गाँव में। और हाल ही में हमने एक क्वेश्चन पढ़ा था कि यहाँ पे खादी प्लाजा की स्थापना की घोषणा की गई है। और उसके अलावा राजस्थान का पहला कोचिंग हब भी यहाँ पे स्थापित किया जाएगा। और जयपुर में हाल ही में 2 जिला न्यायालय बनाने की भी मंजूरी दे दी गई है। एक हाल ही में गौशाला का हमने क्वेश्चन पढ़ा था कि गोपाल गौशाला है, कौन सी है, गोपाल गौशाला को सर्वश्रेष्ठ गौशाला का यहाँ पे पुरस्कार दिया गया था, वो कहाँ पे है, वो भी है जयपुर में। तो इतने सारे क्वेश्चंस बनते हैं आपके जयपुर से संबंधित। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में राजस्थान के किस अधिकारी को केरल राज्य का मुख्य सचिव बनाया गया है, उनका नाम क्या है दोस्तों, डॉक्टर विश्वास मेहता। बी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ये बेसिकली कहाँ से है, राजस्थान के डूंगरपुर जिले से इनका संबंध है। ठीक है, डूंगरपुर के रहने वाले हैं। और 31 मई को इन्होंने पदभार ग्रहण कर लिया था। थोड़ा सा ओल्ड क्वेश्चन लेकिन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये राजस्थान के रहने वाले हैं और किसी अलग राज्य में इनको कोई पद मिला है, मुख्य सचिव का पद मिला है। तो 31 मई को इन्होंने पदभार ग्रहण कर लिया था। 1986 बैच के IAS अधिकारी है, ये भी आपको याद रखना है। और वर्तमान में केरल सरकार के अतिरिक्त मुख्य सचिव इनको नियुक्त किया गया है। तो ये पूरी डिटेल होगी इस क्वेश्चन के संबंधित। और दोस्तों हमारा नया यूट्यूब चैनल लॉन्च हो चुका है जिसका नाम है All New GK। वहाँ पर आपको इंडिया जीके और current gk से संबंधित काफ़ी वीडियोस मिल जाएंगे, स्टैटिक जीके से संबंधित भी वीडियोस आपको मिल जाएंगे। वहाँ पे हमारा पहला वीडियो अपलोड हो चुका है जो कि कोरोना वायरस से संबंधित जितने भी ऐप्स अभी तक लॉन्च हुए हैं वो उस वीडियो में आपको बताए गए हैं, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। उस चैनल का जो लिंक है वो आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फटाफट से उस चैनल को जाके सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक करो और वीडियो के ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर भी करना। ये आपकी जिम्मेदारी बनती है दोस्तों। कंटेंट आपको अच्छा मिल रहा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें और शेयर भी करें। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में राजस्थान सरकार ने गलवान घाटी में हुई शहीद सैनिकों को श्रद्धांजलि देने के लिए शहीदों का सलाम दिवस कब मनाने की घोषणा की है? तो दोस्तों ये की है 26 जून को। सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसे टिक कर लेना, क्योंकि देखिए आपको पता है कि हाल ही में गलवान घाटी में हमारे जो भारतीय सैनिक के काफ़ी शहीद हुए थे। चीन के साथ जो उनके सैनिकों के साथ जो मुठभेड़ हुई थी, झड़प हुई थी, उनमें, ये आपको पता है ना। अब उनमें जो भी हमारे सैनिक शहीद हुए थे उनको श्रद्धांजलि देने के लिए शहीदों को सलाम दिवस इस नाम से एक दिवस मनाया जाएगा।
और इसकी शुरुआत कब से की गई है? 26 जून से। ये अब 26 जून को मनाया जाएगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, दिवस के रूप में भी आप इस क्वेश्चन को ले सकते हैं। तो राजस्थान प्रदेश कांग्रेस कमेटी की ओर से 26 जून को प्रदेश भर में जिला और ब्लॉक स्तर पर शहीदों को सलाम दिवस के रूप में मनाया गया। और जयपुर से 26 जून को पुलिस आयुक्तालय के पास स्थित जो शहीद स्मारक है उस पर शहीदों का जो सलाम दिवस है वो मनाया गया। देखिए यहाँ से मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊंगा। तो यहाँ पे बात किसकी हुई है? शहीदों की। तो शहीद दिवस पे संबंधित आपको कुछ दिवस यहाँ पे मैं बता रहा हूँ। देखिए ऐसे तो हमारे भारत के अंदर साल में 6 दिवस मनाए जाते हैं शहीदों के लिए। कौन कौन से? सबसे पहला शहीद दिवस कब मनाते हैं हम? 30 जनवरी को। देखिए ध्यान से सुनना इन चीज़ों को, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। 30 जनवरी को हम मनाते हैं शहीद दिवस, जो कि नेशनल लेवल पे होता है, है ना, ये आपको पता है। एक हम शहीद दिवस मनाते हैं 23 मार्च को, मनाते हैं ना, 23 मार्च को सुखदेव, राजगुरु और भगत सिंह की याद में मनाते हैं, ये भी आपको पता होगा। तो ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा 4 और बताता हूँ, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है लेकिन फिर भी आपके नॉलेज के लिए मैं बता रहा हूँ। एक मनाते हैं हम 19 मई को, 19 मई को एक मनाते हैं, उससे कहते हैं भाषा शहीद दिवस, यानी कि लैंग्वेज शहीद दिवस ऐसा कह सकते हो आप, जो बेसिकली बंगाल में ही मनाते हैं, है ना, असम में मनाते हैं। असम के अंदर जो बंगाल और असमीज भाषा को लेकर जो हुआ था 1961 के अंदर, उसके दिवस, उस इंसिडेंट को याद करने के उपलक्ष्य में 19 मई को मनाते हैं हम भाषा शहीद दिवस, ठीक है। एक हम मनाते हैं 21 अक्टूबर को, 21 अक्टूबर को मनाते हैं पुलिस शहीद दिवस, वो उसे क्या कहते हैं? पुलिस शहीद दिवस। एक हम मनाते हैं 17 नवंबर को, 17 नवंबर, ये भी डेट याद रखना, 17 नवंबर ये मनाते हैं। उड़ीसा की तरफ से मनाया जाता है, ये डेथ एनिवर्सरी मनाई जाती है किसकी? लाला लाजपत राय की, जिसे हम लायन ऑफ पंजाब भी कहते हैं। एक 17 नवंबर के बाद एक और आता है 19 नवंबर। 19 नवंबर को रानी लक्ष्मीबाई की याद में एक मनाया जाता है दिवस। तो लगभग लगभग ये 6 आपके शहीद दिवस है पूरे साल में मनाए जाने वाले। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन सा होगा? एक तो 30 जनवरी वाला और एक 23 मार्च वाला, जो एग्जाम में आपसे पूछा जाता है। चलिए साथ साथ में आपको सेना दिवस भी बता देता हूँ। सेना के संबंधित क्वेश्चन आया। सेना दिवस यानी कि आर्मी डे कब मनाया जाता है? आर्मी डे दोस्तों मनाया जाता है 15 जनवरी को। तो ये सभी चीज़ें आप याद रख लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कोई भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर के हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार आत्मनिर्भर भारत योजना के तहत राशन वितरण में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर रहा है? वो रहा है दोस्तों राजस्थान। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। जो कोरोना वायरस के चलते आत्मनिर्भर भारत योजना के तहत प्रवासियों को वितरण किए गए राशन के मामले में राजस्थान पूरे भारत में पहले स्थान पर है। खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति मंत्री है जो रमेश मीणा है, उनके अनुसार वितरण में सबसे बेहतर व्यवस्था यहाँ पे किसकी रही है? राजस्थान की रही है। और सबसे ज़्यादा इसके अंदर गेहूं का वितरण किया गया है। तो ज़्यादा आपको डिटेल में याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बस याद रखना कौन है प्रथम स्थान पर, किस राज्य को प्रथम स्थान मिला है, राजस्थान को। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
कि हाल ही में जारी टीबी रिपोर्ट 2020 में 2019 में टीबी रोगी कितने प्रतिशत बढ़े हैं। और दोस्तों कल आपने न्यूज़ देख ली थी, आपके पटवारी की एग्जाम डेट जारी हो चुकी है और काफ़ी दूसरे एग्जाम्स की भी आपके एग्जाम डेट बता दी गई है। तो पटवारी में की अगर बात करें तो अब से अगर आपके पास 8 महीने बचे हैं तो अब से डेली अगर आप ये current affairs देखते हो तो भी आपका current affairs कंप्लीट हो जाएगा। और पहले की जो current affairs है वो भी आप एक बार चैनल पे आके देख लेना और उनका कंबाइंड वीडियो भी आगे आपके लिए बना दूंगा। कल आपका संडे है तो इस वीक में हमने जितना भी current affairs पढ़ा है वो संडे के दिन हम रिवाइज करते हैं, तो कल उसका रिवीजन होगा। जिस भी हमारे दोस्त ने कोई भी वीडियो मिस कर दिया तो कोई बात नहीं, कल वाला वीडियो देख लेना, उसके अंदर आपके सारे क्वेश्चंस कवर अप हो जाएंगे। तो देखिए इस क्वेश्चन की यहाँ पे बात करें तो 14% करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी। तो देखिए हाल ही में जारी वार्षिक टीबी रिपोर्ट में, टीबी रिपोर्ट कब की आई है? 2020 की आई है, लेकिन इसमें जो आंकड़ा है वो कब का है? 2019 का। ठीक है, तो ये चीज़ें याद रखनी है, 2019 का आंकड़ा है। 2019 में टीबी रोगी कितने प्रतिशत बढ़े हैं 2018 के मुकाबले, ये यहाँ पे क्वेश्चन है, मैं पूरा डिटेल में आपको समझा रहा हूँ। ठीक है, तो 2018 के मुकाबले कितने प्रतिशत बढ़े हैं 2019 के अंदर? 14% बढ़ गए हैं। टीबी रोगी जो है वो इतना बढ़ गए हैं। और स्वास्थ्य व परिवार कल्याण मंत्री जो हर्षवर्धन जी है उन्होंने ये एनुअल यानी कि वार्षिक रिपोर्ट जारी की है। तो टीबी रिपोर्ट 2020 जारी कर दी गई और उसमें बताया गया है कि 2019 में टीबी के रोगी लगभग कितने रहे? 24.0 लाख। ठीक है, इतने टीबी के मरीज रहे हैं किसके अंदर? 2019 के अंदर। ठीक है, और अगर देखिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आता है, वो भी बता रहा हूँ कि वर्ल्ड लेवल पर यानी कि विश्व स्तर पर टीबी को खत्म करने का जो लक्ष्य रखा गया है वो कब का रखा गया है? 2030 का। ये कब का रखा गया है? विश्व स्तर पर। और लेकिन हम भारत की अगर बात करें तो भारत में ये जो टारगेट है, लक्ष्य है, वो रखा गया है 2025 तक, कि 2025 तक हम टीबी पूरी जड़ से ख़त्म कर देंगे, ये लक्ष्य रखा गया है। अच्छा, ये जो रिपोर्ट जारी की गई है वार्षिक वाली टीबी रिपोर्ट 2020, इसमें कुछ और आंकड़े भी दिए गए हैं, वो आपके लिए जानने ज़रूरी है। इस रिपोर्ट के अंदर टीबी को रोकने के लिए किस राज्य ने अच्छा काम किया है, इसके बेसिस पर यानी कि इसके आधार पर एक रैंक बनाई गई है 2-3 कैटेगरी के अंदर। एक कैटेगरी है कि 50 लाख से ज़्यादा पॉपुलेशन वाले राज्य जो है वो, यानी कि 50 लाख से ज़्यादा, ये आप याद रखना इंपॉर्टेंट है। एक इसमें लिस्ट बनाई गई है 50 लाख से कम। तो देखिए 50 लाख से जो ज़्यादा आबादी वाले राज्य हैं उनकी लिस्ट में टॉप पर रहा है गुजरात, सेकंड पर रहा है आंध्र प्रदेश और तीसरे पर रहा है हिमाचल प्रदेश। और 50 लाख से कम पॉपुलेशन वाले राज्य उनमें पहले स्थान पर कौन रहा है? त्रिपुरा, दूसरे स्थान पर है नागालैंड। ठीक है, ये आप याद रखना। तो मतलब पहले स्थान पर रहने का मैं यहाँ पे मतलब क्या है कि इन्होंने सबसे अच्छा काम किया है इसके अंदर, यानी कि टीबी को कंट्रोल करने के लिए, या यहाँ पे जो पेशेंट है वो सबसे कम है। ठीक है, इसके इस हिसाब से। तो और ये बात करें इसके अलावा यूनियन टेरिटरीज की, यानी कि केंद्र शासित प्रदेश की, उसमें पहला स्थान रहा है किसका दोस्तों? दादर एंड नागर हवेली का, और दूसरे पर है दमन एंड दीव। तो ये सभी चीज़ें आपको याद रखनी है। अच्छा, टीबी की यहाँ पे बात आई तो वर्ल्ड टीबी डे कब मनाया जाता है? 24 मार्च को। ठीक है, और टीबी कैंपेन का जो स्लोगन है वो क्या रहता है हमारा? टीबी हारेगा देश जीतेगा। तो सभी चीज़ें आपको यहाँ पे याद रखनी है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में जारी दुनिया के सबसे तेज टॉप 500 सुपर कंप्यूटर की लिस्ट में कौन सा देश टॉप पर रहा है? तो कौन सा देश रहा है दोस्तों? जापान। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। टॉप पर रहने का मतलब क्या है कि जापान का जो सुपर कंप्यूटर है उसने पहला स्थान हासिल किया है टॉप 500 सुपर कंप्यूटर में। उसका नाम भी बताता जाऊँ सुपर कंप्यूटर का, उसका नाम याद रखना फुगाकू, FUGAKU, Fugaku super computer का नाम है। और 2011 के बाद अब जापान को किसी सुपर कंप्यूटर को, जापान के किसी सुपर कंप्यूटर को ये दर्जा मिला है। अच्छा, इस लिस्ट के अंदर क्या भारत के भी कोई सुपर कंप्यूटर है? तो जी हाँ दोस्तों, भारत के दो सुपर कंप्यूटर टॉप 500 की लिस्ट में है। एक की रैंक है 67th, जिसका नाम है प्रत्युष। नाम याद रखना, इंपॉर्टेंट एग्जाम में आ सकता है, प्रत्युष है। और दूसरा जो सुपर कंप्यूटर है उसकी रैंक रही है 128th, तो उसका नाम है मिहिर, MIHIR। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जापान का तो क्या पता आपसे एग्जाम में पूछे या ना पूछे, लेकिन भारत के जरूर आपसे पूछेंगे। तो 67वें स्थान पर रहा है प्रत्युष नाम का सुपर कंप्यूटर, 120वें स्थान पर रहा है मिहिर नाम का सुपर कंप्यूटर। अच्छा, एक चीज़ और बता देता हूँ कि ये जो लिस्ट है ये अभी जून की है, करंट है, जून 2020 की ये लिस्ट जारी की गई है और इसके अंदर सुपर कंप्यूटर की लिस्ट जारी की गई है। अच्छा, इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट चीज़ आपके लिए यहाँ पे क्या है कि चाइना के सबसे ज़्यादा सुपर कंप्यूटर लिस्ट के अंदर है। टॉप पे कौन है? चाइना। ठीक है, ध्यान रखना, चाइना के 500 में से 226 सुपर कंप्यूटर इसमें चाइना के हैं। दूसरे स्थान पर है यूएसए, उसके 114 सुपर कंप्यूटर है इस लिस्ट में 500 में से। तीसरे स्थान पर है जापान, जिसके मात्र 29 सुपर कंप्यूटर है इस लिस्ट के अंदर, और भारत के मात्र 2 सुपर कंप्यूटर है इस 500 की लिस्ट में, टॉप 500 की लिस्ट में। तो जापान वैसे तीसरे स्थान पर है, लेकिन इन 29 में से जो जापान के 29 सुपर कंप्यूटर है उनमें से जो एक सुपर कंप्यूटर है जिसका नाम मैंने आपको बताया फुगाकू, वो 500 स्थान में टॉप पे रहा है, यानी कि पहले स्थान पर वो वाला सुपर कंप्यूटर है। इसीलिए जापान को मैंने पहला स्थान दिया था। अगर आपसे एग्जाम में पूछे कि सबसे ज़्यादा सुपर कंप्यूटर किसके रहे तो वो चाइना के रहे। तो समझ गए क्वेश्चन को। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में कुशीनगर एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा मिल गया है, ये किस राज्य में स्थित है? और दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है, मेरी मेहनत अगर आपको पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट करके बताएं कोई भी आपका दिक्कत है या कोई भी आपका डाउट है या कोई भी आपका सुझाव है वो आप कमेंट करके हमें बता सकते हो। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना अपने दोस्तों में, और रेगुलर ऐसे वीडियोज़ देखते रहो, आपकी जो current affairs है वो ज़रूर अच्छी हो जाएगी।
तो यहाँ पे इसका करेक्ट ऑप्शन क्या है दोस्तों? उत्तर प्रदेश। बी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ये जो कुशीनगर एयरपोर्ट है ये कहाँ पे है? ये है यूपी में, उत्तर प्रदेश के अंदर। यहाँ से एक और current affairs का मैं आपको क्वेश्चन बता देता हूँ कि जो देश की पहली ट्रांसजेंडर यूनिवर्सिटी है वो भी कहाँ बन रही है? कुशीनगर के अंदर, ठीक है, वहाँ बनेगी कुशीनगर के अंदर। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसके अलावा देखिए उत्तर प्रदेश से काफ़ी सारे current affairs के क्वेश्चन बन रहे हैं, वो एक एक करके आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि उत्तर प्रदेश ने हाथियों की जनगणना को फिर से शुरू कर दिया है हाल ही के अंदर, और ये पाया गया है कि हाथियों की जो संख्या है वहाँ पे 352 तक बढ़ गई है। उसके अलावा जियो टैग कम्युनिटी किचन को शुरू करने वाला पहला राज्य उत्तर प्रदेश बन गया है। वर्चुअल कोर्ट के जरिए सुनाई करने वाला पहला राज्य यूपी बन गया है। कोविड-19 मरीजों के लिए 1 लाख बिस्तर तैयार करने वाला राज्य कौन सा बन गया है? यूपी बना है। और राज्य के सभी अस्पतालों में वेंटिलेटर की सुविधा प्रदान करने वाला राज्य भी कौन सा बना है? एकमात्र बना है उत्तर प्रदेश। और अभी हाल ही में आपने एक क्वेश्चन पढ़ा होगा कि मनरेगा के तहत श्रमिकों को सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला राज्य भी कौन सा बना है? यूपी बना है। और हाल ही में श्रमिक कल्याण आयोग का गठन किया गया था, प्रवासी आयोग का गठन भी यहाँ पे किया गया था, और बाल श्रमिकों को शिक्षित करने के लिए बाल श्रमिक विद्या योजना यहाँ पे शुरू की गई थी। कहाँ पे? उत्तर प्रदेश में, यूपी में। और हाल ही में एक चीज़ मैंने आपको और पढ़ाई थी कि यूपी का जो गोरखपुर है, यूपी के गोरखपुर टेराकोटा को जीआई टैग मिल गया है, ये भी मैंने आपको बताया था। आयुष कवच कोविड ऐप को यूपी से लॉन्च किया गया था। प्रवासी राहत मित्र ऐप भी यहाँ पर लॉन्च हुई थी। जन सुनवाई पोर्टल लॉन्च हुआ है हाल ही में यूपी के अंदर। और श्रमिकों को रोजगार देने के लिए यूपी स्टार्टअप फंड भी शुरू किया गया था सिडबी के साथ मिलकर। तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस बनते हैं उत्तर प्रदेश के संबंधित, आपके एग्जाम में कोई भी आ सकता है, तो इसलिए मैंने आपको पूरा डिटेल में यहाँ पे समझा दिया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में किस भारतीय को 45वें TIFF 2020 का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है? तो दोस्तों किसे बनाया गया है? अनुराग कश्यप और प्रियंका चोपड़ा को, यानी कि सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ए व बी दोनों। तो देखिए हाल ही में 45वें TIFF 2020 का जो ब्रांड एम्बेसडर है वो इनको बना दिया गया है। TIFF basically क्या है? Toronto international film festival. क्या है? लिख देता हूँ, टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल। ये कब होगा? ये 10 से लेके 20 सितंबर 2020 को होने वाला है। यह भी आयोजित होगा, हुआ नहीं है। 10 से लेके 20 सितंबर 2020 को इसका आयोजन किया जाएगा। और बात दोस्तों यहाँ पे आई है ब्रांड एम्बेसडर की, तो हाल ही में हमने जो ब्रांड एम्बेसडर पढ़े हैं पिछले कुछ वीडियोस में, वो आपके लिए यहाँ पे रिवाइज कर देता हूँ, ज़्यादा नहीं करूँगा, 4-5 ही करूँगा तो वीडियो लंबा नहीं जाएगा, ठीक है। तो एक नाम आप देख रहे हो यहाँ पे पंकज त्रिपाठी, ठीक है, इन्हें हाल ही में बिहार खादी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। उसके अलावा JSW, इसको थोड़ा मिटा देता हूँ, JSW cement का ब्रांड एम्बेसडर हाल ही में किसे बनाया गया है? सौरव गांगुली और सुनील छेत्री को। और JSW steel का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? ऋषभ पंत को। बिहार खादी का मैंने आपको बता दिया, पंकज त्रिपाठी को बनाया गया। मानुषी छिल्लर को एडिडास का अभी हाल ही में ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, मानुषी छिल्लर को। उसके अलावा गार्गो इंटरनेशनल का बनाया गया सोनू सूद को। तो ये सभी ब्रांड एम्बेसडर हाल ही में हमने जो पढ़े थे वो आपके लिए यहाँ पे रिवाइज कर दिए। इस वीडियो की जो PDF है वो आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगी, उसका जो लिंक है वो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। साथ साथ इंस्टाग्राम, फेसबुक, टेलीग्राम और व्हाट्सअप जो कॉन्टैक्ट डिटेल हमारे वो सभी आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उन्हें भी फॉलो कर लीजिए जाके। और कोई भी डाउट रहता है आपका तो आप हमें वहाँ पे पूछ सकते हो। तो ये वाला वीडियो आपको कैसा लगा, उम्मीद कर रहा हूँ बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। और कोई भी आपका डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हो। चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं एक वीडियो में।